तो ये आम आदमी पार्टी का अंदरूनी विषय है, परंतु जिस बात को हम लगातार कहते आ रहे थे कि रामलीला में जो बदलता हुआ स्वरूप है, जो बदलता हुआ स्वभाव है, जिस प्रकार से झाड़ू से दारू तक, स्वराज से शराब तक, जिस प्रकार से भ्रष्टाचार हटाओ से भ्रष्टाचार बचाओ पर अन्ना से लालू तक आ गए थे और जिन लोगों के इस्तीफे ये मांगते थे भ्रष्टाचार करने के लिए, आज भ्रष्टाचार करने के बाद अपने इस्तीफे को न देना पड़े तो इसके साथ उनके साथ ही खड़े होने का काम करते थे। तो मुझे लगता है ये राजनीतिक बदलता हुआ स्वरूप और स्वभाव को देखते हुए राजकुमार आनंद ने ये सोचा होगा कि कितना बदल गया है आम आदमी पार्टी और कितना बदल गया है केजरीवाल। परंतु सवाल ये भी बन सकता है कि क्या जिस प्रकार की प्रवृत्ति आम आदमी पार्टी में बार-बार नजर आती है, जहां पर एक बलि का बकरा शोधा जाता है, खोजा जाता है, जैसे केजरीवाल जी ने अपने सारे दोष का एक प्रकार से इल्जाम डालने का काम मंत्रियों पे किया, कैलाश गहलोत ने आतिशी पे किया, आतिशी ने किसी और पर किया, तो हो सकता है इनको लगा हो कि भाई मुझ पर दोष आ जाए उससे पहले मैं यहां से निकल जाऊं और बलि का बकरा ना बनूं। अब वो तो उनके और आम आदमी पार्टी के बीच में, परंतु जो लोग ये कहते हैं कि दबाव और प्रभाव के कारण हुआ है, साहब ऐसा है कि आपका असली स्वभाव देखकर योगेंद्र यादव भी निकल गए, प्रशांत भूषण निकल गए, कुमार विश्वास निकल गए, शांति भूषण निकल गए, मयंक गांधी निकल गए, तो क्या ये सारे लोग ईडी के दबाव में निकले, ईडी के प्रभाव में निकले? और निकले तो कहां गए वो? तो इसीलिए जो अपना बदलता हुआ स्वभाव, जिसको हाई कोर्ट के आदेश से आज पूरे देश ने और दुनिया ने देखा है कि आप भ्रष्टाचार कर रहे थे, घूस ले रहे थे, शराब नीति में किस प्रकार से छेड़खानी कर रहे थे, किस प्रकार से आपने कई कुतर्क और विक्टिमहुड कार्ड खेले, अप्रूवर का, इलेक्टोरल बॉन्ड का, सब खारिज हो गया। उसके बाद मनी ट्रेल के बारे में चवन्नी नहीं मिली, ये कहते थे, मनी ट्रेल भी हाईकोर्ट को मिल गया कि गोवा चुनाव में इस्तेमाल हुआ है। और ये भी पाया गया कि एक आम आदमी पार्टी के नेता ने ही ये बताया है कि किस प्रकार का भ्रष्टाचार किया गया, मनी ट्रेल आया, तो इसीलिए आपके अरेस्ट को वैलिड भी हाईकोर्ट ने बताया। अब सवाल तो सिर्फ इतना है कि आप कब इस्तीफा देंगे, कब आप तिहाड़ से सरकार चलाना छोड़ देंगे, पर उस पर जवाब न देते बनता है तो कभी एक विक्टिमहुड कार्ड खेलना, कभी दूसरा विक्टिमहुड कार्ड खेलना, यही इनका चरित्र बन चुका है।